सरसों का तेल तो आप सभी के घर में इस्तेमाल होता होगा, लेकिन क्या आपको पता है इसे फैक्ट्री लेवल पे बड़ी बड़ी मशीनों द्वारा कैसे तैयार किया जाता है? सो आज मैं आपको लेके आ गई bansal oil mill पे, जहाँ पे काली कच्ची घनी सरसों का तेल बहुत ही यूनिक तरीके से तैयार किया जाता है। सो कैसी होने वाली इसकी यूनिक प्रोसेसिंग, चलिए देखते हैं।
मेरे पास प्रॉपर्टी है, पैसा है, बहू बेटे हैं, पोता पोती है, मकान है, तो और क्या चाहिए।
यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा कट्टा खुलने के लिए जा रहा है और यहाँ पे निकलने वाला है काली सरसों का तेल। तो यहाँ पे हमारा जो प्रोसेस नंबर 1 है वो पहला प्रोसेस हो रहा है कि काली सरसों जो है वो जा रही है मशीन के अंदर।
ये सरसों है, मस्टर्ड सीड है, जिसका oil बनता है। oil ये जा रहा है ऊपर, वो मशीन को दे रहा है। एक नंबर मशीन बोलते हैं इसको, एक नंबर से एक नंबर यहाँ से जाएगा,
तो ये सारा सिस्टम अंडरग्राउंड है, वहाँ पे जा रहा है।
अंडरग्राउंड है। ये चालू हो गया, ये अब यहाँ से खींचेगा माल को, चलाएंगे ना हम तो इसमें जाएगा।
अच्छा, ये चालू है। अच्छा,
इसमें इसको कन्वेयर बोलते हैं। इसमें माल ये डाल रहा है खींच के, और ये खींच के मशीन को दे रहा है, एक नंबर मशीन को। जो पाइप लगा हुआ है ना, ये पाइप लगा हुआ है, इस पाइप में से नीचे मशीन में इसमें आ रहा है। और इसको मॉइस्चर करने के लिए पानी लगाना पड़ता है, तो ये पानी साथ के साथ पाइप फिटिंग है। उसके बाद ये तेल निचोड़ कर रहा है, तेल निकल रहा है। 4 बार में ये फाइनल होता है। तो ये मशीन जो माल निकाल रही है, ये इस एलिवेटर को दे रहा है, ये एलिवेटर उठा के 2 नंबर मशीन को दे रहा है, सेम सिस्टम। और 2 नंबर वाला जो एलिवेटर है तीसरे नंबर को दे रहा है। ये टैंक बना हुआ है हमारा तेल स्टॉक का, नीचे ये यहाँ से वहाँ तक टैंक बना हुआ है।
हाँ, नीचे है
हाथों का काम ही नहीं, सब ऑटोमेटिक है।
सब मशीन
सिर्फ मशीनों की सफाई के लिए लेबर है, कहीं पे मशीन जाम ना हो, रुके ना माल। मशीन को सफाई जो है 1 महीने में 15 दिन में जब भी मिलता है।
है क्या?
मस्टर्ड सीड उसको बोलते हैं केक। ये पशुओं के काम आता है। दूध की डेयरियाँ होती है ना, जहाँ गाय भैंसें होती हैं, उनको चारे में डाला जाता है। पशु के लिए अच्छा होता है खाना भी, समझ लो, मतलब कोई भी आइटम डालते हैं, खंडा चूरी, जैसे चने का दाल बनता है, उसका छिलका निकलता है, उसको भी डाल देते हैं, इसको भी डाल देते हैं, तो उससे दूध अच्छा देता है। ये मान लो माल यहाँ ज़्यादा आ जाता है तो ये रुक जाता है, कटोरी छोटी होती है ना, ये माल उपड़ा नहीं पाता है।
हाँ ये जी फाइनल तेल निकल रहा है, ये बिल्कुल फाइनल है। ये कपड़े लगे हुए हैं जी, इधर से पंप चल रहा है, पंप के मेन पाइप लगा हुआ है, इस पर प्रेशर पड़ता है तो ये कपड़ा तेल छानता है। ये पाइप से तेल जी फाइनल होकर के जा रहा है नीचे। नीचे एक टैंक रखा हुआ है और टैंक से फिर तेल चढ़ाते हैं मोटर से, मोटर से चढ़ा कर तीसरी मंजिल टैंकर में भेजते हैं। ये खाली एलिवेटर से ये आ रहा है नीचे से, हाँ यहाँ स्टोर हो रहा है। फिर शाम में 4 बजे इससे खाली कर करके नीचे बोरी भराएगा।
तो मुझे बताइए कि ये जो तेल हमने वहां देखा था, जो वहां स्टोर हो रहा था, वो सीधा आउटलेट के पाइप से आ रहा है, ये कैसा सिस्टम है?
आउटलेट फायर आउटलेट से ये पाइप से ही आ रहा है, ज़रा मोटर चला देते हैं ना, मोटर प्रेशर से खींच देती है।
हाँ,
जब ज़्यादा भरना हो तो मोटर है, वैसे ऑटोमेटिक ये पैकिंग मशीन है, ये डायरेक्ट उधर से आ रहा है पाइप। अलग अलग लाइन है सबकी, पीली सरसों का अलग है, जितने भी पाइप है अलग अलग सिस्टम है सब।
तो ये अभी हमारा यहाँ पे काला सरसों
कल सरसों भरा जा रहा है। 1 लीटर का दाम है 160, 900 ग्राम 160 रुपये। ये मशीन से सील कर देते हैं हम प्रेशर से।
मशीन से सर
मेरा नाम शिव प्रसाद बंसल है, bansal oil mill के नाम से है, रजिस्टर्ड है ये, सन 76 से है। और मैं हर क्वालिटी का मस्टर्ड oil बनाता हूँ, मूंगफली, पीली सरसों, बादाम, नारियल। क्वालिटी बनाने के लिए मैं जो है यहाँ मशहूर हूँ इस एरिया में। कोई हेराफेरी नहीं करता हूँ, ईमानदारी से काम करता हूँ और जो है काफ़ी दिन से इसीलिए चला हूँ। मेरा कश्मीर तक तेल जा रहा है, डिमांड बहुत है। मैं एडवर्टाइज नहीं करता हूँ। हम बड़ा प्रोग्राम भी करते हैं, 40-50 लड़कियों की शादी करते हैं, मेंबर सोसाइटी बना रखी है हमने। 60 लाख रुपए खर्च करते हैं जी हम शादियों में। खाटू श्याम जी के भगत हैं हम, धर्मशाला बना रहे हैं। मेरे पास प्रॉपर्टी है, पैसा है, बहू बेटे हैं, पोता पोती है, मकान है, तो और क्या चाहिए।
पैकिंग किस तरह से करी जाती है?
ये इसमें रोल लगा हुआ है, मशीन पैक है, वेट सेट है, इसमें पोच कट के ऑटोमेटिक, सब ऑटोमेटिक आ गया। 1 किलो नेट
तो 1 किलो का इसमें पूरा का पूरा नेट सेट है।
नेट हाँ
हाँ, तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारी जो काली सरसों है उसका oil बन के रेडी हो गया और यहाँ पे बॉटल पैकिंग आपको मिल जाएगी। ब्रांड का नाम है डबल ओम ब्रांड।
ब्रांड।
हमारा oil जो है वो बिल्कुल बन के रेडी है यूज करने के लिए।
टाइम है सुबह मॉर्निंग से लेकर शाम को 9 बजे तक। Bansal oil mill, A18, shopping centre, Mangolpuri.
Shopping centre.